Hello guys, welcome everyone. और दृष्टि current affairs की मैगजीन को कंटिन्यू करते हुए हम लोग आज यहाँ पे पहुँचे हैं रक्षा विज्ञान पे गाइज, ठीक है। इसको भी कंटिन्यू करते ही रहना है हमको जब तक ये ख़त्म नहीं हो जाती। बहुत जल्दी हम इसको फिनिश करने वाले हैं, ठीक है। सो रक्षा विज्ञान पे हम पहुँच चुके हैं और देखते हैं, थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ लेते हैं क्या क्या है, क्योंकि इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन सकती हैं इससे हमारे लिए, आई मीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे एग्जाम के लिए बन सकता है इन न्यूज़ में से। तो जो सबसे पहले है वो है आईएनएस ध्रुव की तैनाती के बारे में कुछ न्यूज़ है यहाँ पे। तो सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि ये what is INS Dhruv, ठीक है, क्या है ये आईएनएस ध्रुव। तो अभी रिसेंटली विशाखापत्तनम स्थित हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड में भारतीय नौसैनिक पोत ध्रुव को आधिकारिक रूप से सेवा में शामिल किया गया है। क्या है ये? भारतीय नौसैनिक पोत है, करेगा क्या? तो आईएनएस ध्रुव भारत का पहला मिसाइल का पता लगाने वाला एवं समुद्री निगरानी पोत है। इंग्लिश में आपको आई थिंक ज़्यादा समझ में आ जाएगा। ये first missile tracking and ocean surveillance ship है ये, ठीक है। क्या है आईएनएस ध्रुव? तो भारत का पहला missile tracking and ocean surveillance ship है ये, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं याद रखना, आगे बढ़े। इसका नाम थोड़ा सा देख लीजिए एक बार और कि इसका जो नाम है, कोड नेम, वो है V C triple one eight four. छोड़ ही दीजिए, कोई बात नहीं, इसको कहीं नहीं आने का, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Medium range surface to air missile, जिसको एम आर एस एम बोलते हैं हम लोग। तो डी आर डी ओ ने भारतीय वायुसेना को मध्यम दूरी की, मीडियम रेंज है, आपने इंग्लिश में पढ़ी लिया एम आर मतलब मीडियम रेंज, तो मध्यम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली missile M R S A M surface to air missile है। तो इसके नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा कि medium range surface to air missile, तो इस, इस सारी की सारी चीज़ को आपको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं होनी चाहिए, है ना। तो एम आर एस एम प्रणाली की पहली इकाई वायुसेना स्टेशन जैसलमेर राजस्थान को सौंपी गई है। ये किसको क्या सौंपा गया है ये ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी क्या है यहाँ पे कि ये एम आर एस एम जो है, ओके, इसमें ऐसा कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है जो हमारे एग्जाम में आ जाए, ठीक है, इसको छोड़ ही दीजिए आप। हंस एन जी नई पीढ़ी का प्रशिक्षक विमान, और अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैंने थोड़ा सा धीरे धीरे इसको स्क्रॉल किया था, आप लोग पढ़ सकते हो। ओके, हंस एन जी नई पीढ़ी का प्रशिक्षक विमान, तो हंस एन जी यानी कि हंस न्यू जनरेशन विमान की प्रथम उड़ान सफलतापूर्वक संपन्न हुई है। बेंगलुरु स्थित हाल एयरपोर्ट से उड़ान भरने के उपरांत विमान ने 80 नॉट की गति से 4000 फीट की ऊंचाई प्राप्त की। ऐसा कुछ भी नहीं आने वाला एग्जाम में। तो हंस है क्या, ये आपको पता होना चाहिए। हंस न्यू जनरेशन एक दो सीटों वाला प्रशिक्षक विमान है। ये क्या है? ये प्रशिक्षक विमान है, ठीक है। और बस इतना ही याद रखिए, हंस है क्या, प्रशिक्षक विमान है। हंस के बारे में और कुछ आपसे पूछने नहीं वाला, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना उसको हम देख ही लेंगे। ओके, आगे चलते हैं। ये चैफ प्रौद्योगिकी क्या है ये?
चलिए देख ही लीजिए एक बार क्या है, नया सा नाम है तो क्या पता कुछ आ जाए इसमें से। सो डीआरडीओ द्वारा भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमानों को दुश्मन के रडार से बचाने हेतु, भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमानों को दुश्मन के रडार से बचाने के लिए चैफ प्रौद्योगिकी का विकास किया गया, ठीक है। पता चल गया आपको कि ये चैफ टेक्नोलॉजी है क्या। तो भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमानों को दुश्मनों के रडार से बचाने हेतु एक प्रौद्योगिकी है, ठीक है। और डीआरडीओ की रक्षा प्रयोगशाला ने डीआरडीओ की पुणे स्थित कौन सी लैब ने क्या किया, इसको छोड़ ही दीजिए। बस आप ये याद रखिए कि चैफ प्रौद्योगिकी क्या है। तो हमारे जो लड़ाकू विमान होते हैं वायुसेना के, उनको दुश्मनों के रडार से बचाने के लिए ये एक प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी है। ओके, सो आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने 21 जुलाई 2021 व पुनः 23 जुलाई 2021 को ओडिशा तट स्थित चांदीपुर के एकीकृत परीक्षण रेंज आईटीआर से सतह से हवा में मार करने वाली नई पीढ़ी की आकाश मिसाइल आकाश एनजी का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो ये आकाश है क्या, इतना आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आता है एग्जाम में कभी-कभी कि आकाश क्या है, तो सरफेस टू एयर मिसाइल है, ठीक है, सरफेस टू एयर है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अभी तक ऐसा कुछ लगा नहीं कि रक्षा में से कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, आना ही आना है। आकाश प्राइम मिसाइल का सफल परीक्षण, तो डीआरडीओ द्वारा आकाश मिसाइल के नए संस्करण आकाश प्राइम का ओडिशा के चांदीपुर के आईटीआर से इसका सफल परीक्षण किया गया है और आकाश प्राइम मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। बस इतना ही याद रखिए, इससे ज़्यादा याद मत रखिए। कहाँ से होता है वो तो आपको पता ही है, हर हर मतलब जो भी चीज़ें होती हैं हमारे यहाँ मोस्टली चांदीपुर रेंज से ही होती हैं। So M P A T G M का सफल परीक्षण, M P A T G M का फुल फॉर्म क्या है? Man portable anti tank guided missile है क्या ये? एक man portable anti tank guided missile का सफल परीक्षण किया गया है। मानव द्वारा वहनीय लॉन्चर से इसको प्रक्षेपित किया गया है और इस परीक्षण के तहत मिसाइल ने लक्षित टैंक पर सीधा हमला, डायरेक्ट अटैक किया और उसे पूर्ण परिशुद्धता के साथ ध्वस्त कर दिया है। ये है क्या? ये कम वजनी, पंद्रह किलोग्राम से भी कम वजन है इसका, और ये दागो एवं भूल जाओ श्रेणी की मिसाइल है, ठीक है, दागो एवं भूल जाओ। आगे बढ़ते हैं। आपको लगा है क्या अभी तक तो कुछ ऐसा आया है इसमें? अग्नि पी यानी कि प्राइम मिसाइल का सफल परीक्षण। ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ लग रही ना, लग नहीं रहा रक्षा न्यूज़ से। डीआरडीओ द्वारा ओडिशा के बालासोर स्थित डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, पहले इसका नाम क्या था? व्हीलर द्वीप था, अब इसका नाम एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है। सो से नई पीढ़ी की परमाणु क्षमता युक्त न्यू, न्यूक्लियर कैपेबल मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि पी का सम, सॉरी, सफल परीक्षण किया गया है। I am sorry, यह मिसाइल छोड़ ही दीजिए उसको। मारक क्षमता याद रखिए एक बार, जो एक्चुअली मैंने ना उसका भी एग्जाम दिया था, क्या बोलते हैं, अभी रिसेंटली किसका एग्ज़ाम गया था? अब मेरे को याद नहीं आ रहा क्योंकि एग्ज़ाम थे ना और भूल गया, मेरे को याद नहीं है, उसका रिज़ल्ट भी नहीं आया अभी तक। रिज़ल्ट, अरे नहीं, रेलवे का ही था, यस, रेलवे एनटीपीसी का एग्ज़ाम था, तो उसमें पूछा गया था कि निर्भय की मारक क्षमता कितनी है, तो इसीलिए मैं आपसे बोल रही हूँ इसकी भी याद रख लीजिएगा, रख लीजिएगा गाइस कि एक हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर तक है इसकी रेंज, ठीक है, किसकी, अग्नि प्राइम की। आगे बढ़ते हैं। तो वैसे उस टाइम में मेरी तैयारी इतनी अच्छी थी नहीं, तो उस वो भी गलत ही हो गया था, मैंने उसको गलत तो नहीं किया था, मतलब बस ये था कि लगाया नहीं था उस पर, नेगेटिव नहीं किया था, मुझे पता नहीं था उस टाइम पे कि निर्भय की मारक क्षमता कितनी है। आगे है आईएनएस राजपूत सेवा मुक्त हो गया, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट लग रहा है, यस। भारतीय नौसेना ने पहले विध्वंसक, क्या था ये आईएनएस राजपूत पहला विध्वंसक पोत था ये हमारा, जिसका नाम क्या था, आईएनएस राजपूत। अब इसको जो है सेवा मुक्त कर दिया गया है, कहाँ से किया गया है, तो विशाखापत्तनम स्थित नौसैनिक पोतगाह से किया गया है। और इसका निर्माण जो है वो यूएसएसआर में किया गया था, यानी कि यूएसएसआर वर्तमान यूक्रेन में किया गया था, यूक्रेन यूएसएसआर में आता होगा, ओके अच्छा ठीक है। सो इसका मूल नाम क्या था, नादजनी, आपको लग रहा है मूल नाम पूछेगा, आपको बस इतना ही याद रखना है गाइज कि अभी रिसेंटली आईएनएस राजपूत को भारतीय नौसेना से रिटायर कर दिया गया है, ठीक है, इतना ही बस। राज करेगा राजपूत इसका मोटो था, वाओ, राज करेगा राजपूत। आईएनएस करंज नौसेना में शामिल हुई है, तो ये क्या है आईएनएस करंज, दस मार्च 2021 को मुंबई स्थित नौसैनिक पोतगाह पर आयोजित एक समारोह में स्वदेश निर्मित पनडुब्बी है ये, ठीक है, इंडिजीनियस मेड, इंडिजीनियस मेड भी बोलेंगे, क्या बोलेंगे, अब इतना तो क्या बताऊँ मैं, ठीक है। आईएनएस करंज को आप याद रखिए क्या है ये, स्वदेश निर्मित, मतलब हमारे इंडिया में ही बनी हुई एक पनडुब्बी है, और इसको अब किसमें शामिल किया गया है, भारतीय नौसेना। पनडुब्बी या तो नौसेना में ही शामिल होगी गाइज, वायुसेना में या फिर थल सेना में तो करेंगे नहीं उसको, ठीक है। तो आईएनएस करंज भारतीय नौसेना में शामिल हो चुकी है। और करंज क्या है ये तो आपको पता ही होगा ना, करंज जो है भारतीय नौसेना है तो निर्माणाधीन छह पनडुब्बियाँ बनाई जा रही हैं गाइज, ठीक है। छह में से आई थिंक ये तीसरी थी या चौथी थी, तीसरी थी, यस। तो छह में से तीन अब शामिल कर ली गई हैं, बाकी अभी बन रही हैं, ठीक है। तो करंज भारतीय नौसेना है तो निर्माणाधीन कलावरी श्रेणी की छह पनडुब्बियों की श्रृंखला की तीसरी पनडुब्बी है ये, ठीक है। यह एक डीजल इलेक्ट्रिक स्टील पनडुब्बी है जो राडार से बचकर निकल सकती है, वाओ, खूबी तो इसकी अच्छी है, राडार से बचकर निकल जाएगी। और आईएनएस करंज की लंबाई लंबाई वगैरह नहीं पूछने वाला क्योंकि बहुत डीपली थिंग्स हो जाएंगी। सो आईएनएस करंज स्थायी रूप से चुंबकीय प्रणोदन motor, permanently magnetised propulsion motor से लैस है। ओके, इसका निर्माण कहाँ किया गया है? तो मझगांव एमडीएल, जिसको हम शॉर्ट में बोल देते हैं एमडीएल, मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में इसका किया गया है। प्रोजेक्ट पिचहत्तर के तहत, ये चीज़ याद रखिए, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको हम भूल जाते हैं। तो इन छह पनडुब्बियों का जो निर्माण किया जा रहा है, पता है किस प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है? प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव के तहत किया जा रहा है, ठीक है। कभी कभी होता है। और ये छह पूरी की पूरी पनडुब्बियाँ हैं कौन कौन सी हैं? तो कलावरी है जो कि अब कमीशन हो चुकी है, खंदेरी भी हो चुकी है, और अब करंज के बारे में आपने न्यूज़ पढ़ी ली है, ये भी कमीशन हो चुकी है नौसेना में। बाकी बची कौन कौन सी? बेला, बगीर और बागीश, ठीक है। जो वी वाली हैं, बेला, बागीर और बागी बागशीर, ये तीनों अभी होनी है क्योंकि इनका निर्माण अभी निर्माणाधीन है ये तीनों। बाकी इन तीनों को कमीशन किया जा चुका है। आगे बढ़ते हैं, किस प्रोजेक्ट के तहत? तो प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव के तहत बना कौन रहा है? एमडीएल बना रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कलवरी पहली है, इसके क्रम से लिखी हुई है यहाँ पे। कलावरी पहली पनडुब्बी है स्कॉर्पियन श्रेणी की, ठीक है, 2017 में ही आ गई थी ये। उसके बाद खंदेरी 2019 में आ गई थी और अब 2021 में, 21 में किया, 20 में किया, कब किया ये डेट लिखी थी क्या यहाँ पे? नहीं, डेट भी नहीं लिखी है। तो 2020 में या 21 में ही करी गई होगी। अब अब करंट अफेयर हम पढ़ रहे हैं तो मान लीजिए कि आप 2020 में या 21 का ही है, ठीक है। सो तीनों को आप यहाँ पे कमीशन करने कर लिया गया। आगे बढ़ते हैं। आगे है मुख्य युद्धक टैंक अर्जुन, ये भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। अर्जुन क्या है? एक मुख्य मतलब एक युद्धक टैंक है हमारा, ठीक है। पीएम मोदी ने किया है तो फिर तो इम्पोर्टेंट बन ही जाता है। पीएम मोदी ने चेन्नई के जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम में आयोजित एक समारोह में मुख्य युद्धक टैंक अर्जुन वन ए को एमबीटी मार्क वन ए भारतीय सेना को सुपुर्द किया है, ठीक है। ये पूछा जा सकता है कि अभी रिसेंटली पीएम मोदी ने भारतीय सेना को क्या सुपुर्द किया, या फिर इस तरीके से भी आ सकता है कि अर्जुन मार्क वन ए क्या है, तो एक युद्धक टैंक है, ठीक है। इस तरीके से मतलब किसी भी तरीके से जिस तरीके से उनका दिमाग चल जाए उसी तरीके से वो क्वेश्चन फ्रेम कर सकते हैं। सो हमको बस ये पता होना चाहिए कि अर्जुन वन ए क्या है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। आगे अस्मी क्या है? ये अस्मी एक स्वदेशी पिस्तौल है। तेरह जनवरी 2021 को अस्मी नामक पिस्तौल को भारतीय थल सेना के इनोवेशन डिस्प्ले इवेंट में प्रदर्शित किया गया। एक्चुअली इसका नाम अस्मी है ना, तो आपको लगेगा कि पता नहीं क्या होगा ये। तो ये भी पूछा जा सकता है कि अभी रिसेंटली चर्चा में रहा शब्द अस्मी क्या है, तो एक स्वदेशी पिस्तौल है, ठीक है। पहली स्वदेशी है, नाइन एम एम मशीन पिस्तौल है ये। ओके ओके ओके, आगे बढ़ते हैं। इसका निर्माण किया गया है आत्मनिर्भर भारत के तहत। अच्छा, आत्मनिर्भर वर्ड, ये वर्ड जो है इसको ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है, डिक्शनरी ने, I am sorry, 2020 का शब्द चुना है अपना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पिस्तौल का नाम अस्मी रखा गया है, जिसका अर्थ है गर्व, आत्मसम्मान तथा कठिन परिश्रम। ओके, नौ एम एम गोली दाग सकती है ये मशीन पिस्तौल और पिस्तौल sorry mission Sagar third actually बोलते बोलते थक चुकी हूँ मैं आप। मिशन सागर थर्ड, लेकिन अब थकना तो है नहीं भाई, पढ़ना ही है। दस दिन तो कुल मिले हैं, अब इन दस दिनों में जितना हो सके उतना कर ही देना है, क्या पता रिजल्ट चेंज ही हो जाए हमारा। So mission third, sorry mission Sagar third. उनतीस दिसंबर 2020 को भारतीय नौसैनिक पोत I N S Kiltan, ठीक है, एक सेकेंड, मिशन सागर थर्ड के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। तो भारतीय नौसैनिक पोत I N S Kiltan पंद्रह टन मानवीय मतलब सामग्री एकदम देखते हैं मिशन। अच्छा मिशन सागर, ओके, इतना ध्यान नहीं गया था मेरा एक्चुअली। ये एक्चुअली मिशन सागर एक क्या बोलूँ मैं, अब टाइम भी वेस्ट कर रही हूँ मैं आपका, पढ़ ही लेते हैं। एक्चुअली मुझे समझाना आता नहीं, कितनी बार मैंने बोल दिया आपसे। भारतीय नौसैनिक पोत I N S Kiltan इसका नाम है और ये पंद्रह टन की मानवीय सहायता लेकर, मतलब ये मिशन सागर चला गया अपने पड़ोसी देशों की सहायता करने के लिए, ठीक है, आपदा राहत को कोरोना में सहायता करने के लिए चलाया गया था, राइट। और ऑपरेशन देवी शक्ति, अच्छा यहीं से हमको याद आ जाता है, तो ऑपरेशन देवी शक्ति किसके लिए चलाया गया था, आ सकता है करंट का क्वेश्चन है। तो जब अफगानिस्तान से हमारे भारतीय नागरिकों को लाने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया गया था। ऑपरेशन वंदे भारत कब चलाया गया था, तो कोरोना में अपने विदेशों से भारतीयों को वापस घर लाना था, तो ऑपरेशन वंदे भारत मिशन चलाया गया था, ठीक है। और देवी शक्ति तो अफगानिस्तान से लाने के लिए चलाया गया है। और मिशन सागर जो था ये थर्ड इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये तीन चरणों में, ये तीसरा चरण है इस बार, तो अपने जो पड़ोसी कंट्रीज हैं या जिसको भी सहायता की ज़रूरत है उसको मानवीय सहायता पहुंचाने के लिए मिशन सागर चलाया गया है। और उस में हेल्प करने के लिए I N S Kiltan नाम का ये एक जहाज़ है, आई थिंक जहाज़ ही होगा, पोत, हाँ यहाँ पे लिखा हुआ है, भारतीय नौसैनिक पोत है ये। तो ये कुछ रिलीफ की सामग्री लेकर कंबोडिया के सिहोना काबिले बंदरगाह पर पहुंचा है, ठीक है। कहाँ पे गया किल्टान, कंबोडिया में गया, इतना याद रखिएगा। और इससे पूर्व भी किल्टान जो है वियतनाम के हो ची मिन सिटी में पहुंचा था, ठीक है। हो ची मिन सिटी, वाओ नाम तो अच्छा है। अच्छा वियतनाम की कैपिटल बताइए, हनोई वियतनाम की कैपिटल है एंड डोंग यहाँ की करेंसी है। आगे बढ़ते हैं तो कैपिटल एंड करेंसी को आप याद रखिएगा गाइस, एक क्वेश्चन तो आना ही है मैच करने के लिए आपको। तो जो भी कंट्री का नाम आपके सामने है उसके कैपिटल एंड करेंसी दोनों को आप याद रखिए, ठीक है। और एक चीज़ और कि जहाँ पे भी तूफान आया है, जैसे कि ईडा, ईडाई मोजाम्बिक में आया था और इसी वजह से मोडा मोजाम्बिक जो है वो सबसे ज़्यादा आपदा प्रभावित कंट्री भी बना है, इंडिया की रैंक सेवन है। तो जिन जिन कंट्रीज में तूफान आए हैं और कंट्रीज की कैपिटल एंड करेंसी भी आपको याद रखनी है जो जो चर्चा में रही हैं, तो प्लीज़ उनको याद रखिए, ओके। सो आगे बढ़ते हैं।
अच्छा कंबोडिया भी यहाँ पे नाम आया तो कंबोडिया की कैपिटल एंड करेंसी बताइएगा, okay. Mission Sagar third, mission Sagar का ही विस्तार है, यस वो तो हमें नाम से ही क्लियर हो रहा है। आगे बढ़ते हैं। अब आपको क्लियर हो गया होगा ना ये कि मिशन सागर के अंतर्गत भारत सरकार प्राकृतिक आपदाओं और कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने में मित्र राष्ट्रों को सहायता प्रदान कर रही है, ठीक है, वही मैंने आपको बताया था पहले। सो आगे बढ़ते हैं। इस मिशन को प्रारंभ के, किया गया था, मतलब मिशन सागर के अंतर्गत भारत सरकार ने हिंद महासागर क्षेत्र में तटवर्ती कौन कौन से देश हैं। अच्छा, हिंद महासागर आपने अगर मैप देखा है तो आपको खुद पता होना चाहिए कि हिंद महासागर के जो भारत के तटवर्ती देश हैं उनके नाम क्या क्या है। मालदीव है, मॉरिशस है। मालदीव तो हमारे इंडिया के मतलब इधर ही है, क्या बोलेंगे, पश्चिम में। और फिर दक्षिण अफ्रीका के ये कंट्रीज हैं बाकी, मॉरिशस, मेडागास्कर, कोमोरोस और सेशल्स। एक्चुअली ये कंट्रीज हैं ना दक्षिण अफ्रीका के, ये क्या बोलते हैं, मुख्य भूमि पे नहीं है, ठीक है, ये द्वीपीय कंट्री हैं, Mauritius, Madagascar, Comoros and Seychelles. और इन चारों, पांचों, पांच कंट्रीज हैं यहाँ पे, इन पांचों की कैपिटल एंड करेंसीज आपको पता होनी चाहिए। मालदीव की कैपिटल माले, मॉरिशस की, मॉरिशस की पोर्ट लुइस, यस हाँ पोर्ट लुइस ही है। मेडागास्कर की, मेडागास्कर की एंटानारिवो है शायद, और कोमोरोस, कोमोरोस की नहीं मुझे नहीं याद आ रही है, सेशल्स की विक्टोरिया है, ठीक है। तो इनकी कैपिटल एंड करेंसी भी पता होनी चाहिए। सेशल्स की तो विक्टोरिया रुपया ही है, रुपया है यहाँ की तो करेंसी, सो और मॉरिशस की भी रुपया ही है। आगे बढ़ते हैं, इसको लेकर बहुत सारे न्यूज हो गई। और यहाँ पे इतने सारे नाम फिर से आ गए हैं कि दूसरे चरण में किस किस की हेल्प करी थी, तो सूडान की, दक्षिणी सूडान की, जिबूती की और एरिट्रिया की। और इनके नाम भी, इन आई मीन इन कंट्रीज की भी कैपिटल आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। आई आई सी जी एस का, सॉरी, आई सी जी एस सक्षम का जलावतरण, तो ये आई सी जी एस सक्षम है क्या ये? आई सी जी एस सक्षम समर्थ श्रेणी के पांच अपतटीय गश्ती पोतों ऑफशोर, किसकी आवाज़ आ रही, कुछ बेचने वाला क्या है गाइज, थोड़ा सा मैं इसको रोक देती हूँ। ओके ओके, आवाज़ उनकी शांत हो चुकी है जो भी बेचने आए थे। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आई सी जी एस सक्षम एक्चुअली है क्या ये, तो अपतटीय गश्ती पोत है ये, ठीक है, बाकी ज़्यादा कुछ भी नहीं है इसमें ऐसा जो हमको याद रखना हो। मिशन सागर चौथा भी आ गया ये, तो मिशन सागर तो आपको पता ही किस लिए चल रहा है। यस, यहाँ पे ये हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन टैबलेट की आपूर्ति की भी बात यहाँ पे आ चुकी है, तो इसके बारे में तो बहुत न्यूज आई थी, आपने सुनी रखी होगी हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन के बारे में। तो सो ओके, इसमें जो मिशन सागर में फोर्थ इसका जब चरण था तो कौन से पोत को भेजा गया था हेल्प के लिए? जलाश्व उसका नाम था, ठीक है, जलाश्व। पहले में कौन था? नहीं सॉरी, थर्ड वाले में कौन था? किल्टान था, अभी अभी पढ़ा है हमने। थर्ड में किल्टान गया था, सेकंड में जलाश्व, सॉरी फोर्थ में जलाश्व गया है। ओके, कहाँ कहाँ गए हैं? मोस्टली जो हेल्प करी है हमारे इंडिया ने, तो ये सारे कंट्रीज अगर आप देखें तो अफ्रीका के ही कंट्रीज हैं, ठीक है। मेडागास्कर हो गया, अभी अभी जितने भी कंट्रीज हमने पढ़े थे वो सब कहाँ गए सारे के सारे कंट्रीज? यस, ये रहे सूडान, दक्षिणी सूडान, जिबूती, एरिट्रिया और मॉरिशस, माल मालदीव तो नहीं है, मालदीव तो हिंद महासागर का दूसरा कंट्री है। मैं उन कंट्रीज़ की बात कर रही हूँ इस टाइम जो अफ्रीका के हैं, तो मॉरिशस, मेडागास्कर, कोमोरो, सेशेल्स और ओके इतने ही थे। कोमोरो से यहाँ पे आ गया ओके, सो अब हम आगे बात कर लेते हैं। सिट मैक्स क्या है ये? तो सिट मैक्स, इसको आप इस से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सिंगापुर, इंडिया एंड थाईलैंड, ये एक्सरसाइज थी नौसैन्य, आई मीन नौसेना की एक्सरसाइज थी Singapore India Thailand maritime exercise, ठीक है। तो कंट्रीज़ के नाम आप अगर एग्जाम में आएगा तो पहचान लेंगे सिट मैक्स से कौन कौन से कंट्रीज़ थे इसमें। आई से सिंगापुर, आई से इंडिया एंड थाईलैंड टी से, ठीक है। मैरीटाइम एक्सरसाइज ट्वेंटी वे नंबर की थी, कहाँ पर हुई है? तो अंडमान सागर में हुई है, राइट। आगे बढ़ते हैं। पिनाक रॉकेट प्रणाली का उन्नत संस्करण, पिनाक, पिनाका एक रॉकेट है, वो तो आपको पता ही होगा, भगवान शंकर का जो पिनाका धनुष था ना उनका, हाँ धनुष का ही नाम था उनके का, तो उसके नाम पर ही ये रखा गया है। और इसका जो परीक्षण है ओडिशा के चांदीपुर तट से किया गया है। ओके, बस इतना ही याद रखिए, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। पिनाक है क्या? रॉकेट है एक। अब आ जाते हैं गाइज प्रमुख युद्ध अभ्यास, आना ही आना है क्वेश्चन, मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये। ओके, तो सिम्बैक्स किस किस के बीच हो, होता है, कहाँ पे हुआ वो उतना याद रखना ज़रूरी नहीं है, लेकिन किस किस कंट्री के बीच होता है वो याद रखना बहुत ज़रूरी है। तो सिम्बेक्स भारत और सिंगापुर के बीच होता है, ठीक है। एक बस एक, एक दो बार आप इसको पढ़ लोगे ना तो आपको याद हो जाएगा कि कौन सा किस किस के बीच होता है, ठीक है। लेकिन पढ़िएगा ज़रूर, दो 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 बार या तीन बार कम से कम। तो सिम्बेक्स इंडिया एंड सिंगापुर के बीच, इंद्र तो आपको पता ही होगा, तो इंद्र तो काफ़ी टाइम से चल रहा है, तो भारत और रशिया के बीच होता है। काजिंद तो भारत और कजाकिस्तान के बीच होता है। काजिंद नाम से ही आप थोड़ा सा तो समझ ही सकते हैं, ठीक है। जायद जो होता है वो भारत, जायद के नाम से भी आप समझ सकते हो, उनका जो नाम है ना, संयुक्त अरब अमीरात के जो इस टाइम पे कौन होते हैं वहाँ पे, प्रधानमंत्री तो नहीं होते, कौन होते हैं, राजा हैं, कौन है वहाँ के, शेख अब्दुल जायद, उनका नाम तो इतना बड़ा होता है, नाम तो याद नहीं रहेगा, लेकिन जायद ज़रूर याद रह जाएगा। तो जायद भारत और यूएई के बीच होता है। मालाबार तो सबको पता है, मालाबार किस किस के बीच होता है, ये चार कंट्री क्योंकि क्वाड की कंट्रीज़ हैं, और कई बार न्यूज़ में भी रहता है मालाबार, तो इसलिए सबको पता होगा। Bharat, America, Australia, Japan. Concord Bharat और ब्रिटेन के बीच। अल मोहेद अल हिंदी, तो मोमडन सा लग रहा है नाम से ही, इसलिए भारत और सऊदी अरब। सऊदी अरब क्या है, मोमडन कंट्री है ना ज़्यादातर मोस्टली। कॉर्पोरेट भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है। इंडो थाई कॉर्पोरेट वैसे आपको ये सब पता होंगे, मेरे को पता है, बस हम यहाँ पे रिवीजन कर रहे हैं। इंडो थाई कॉर्पोरेट जो है, तो इंडो थाई नाम लिखा हुआ है तो इंडिया और थाईलैंड। पैसेज भारत और यूएसए। ऑपरेशन पैंजिया, यार ये नहीं पता था, ये नया आया है यहाँ पे, तो अगर आपको नहीं पता हो तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ऑपरेशन पैंजिया इंटरपोल द्वारा भारत सहित बानवे देशों ने भाग लिया। ओके। ऑपरेशन समुद्र सेतु भारतीय नौसेना पैसेज अभ्यास इन, आ, ये भारत और Indonesia, and Indo, okay, India और Indonesia, Indo Indo, okay. So thirteen यहाँ पे हमने करे हैं, एंड आई होप कि आपको ये पहले से ही पता होंगे क्योंकि न्यूज़ में रहते हैं और आप लोग अगर तैयारी कर रहे हैं तो न्यूज़, अरे अभी तो बच्चे हैं यार, मैं तो सोच रही थी कंप्लीट हो गए, जब नीचे स्क्रॉल किया तो बाकी भी बचे। तो वरुण तो भारत और फ्रांस के बीच होता है। अरुण वरुण गति और शक्ति, सॉरी अरुण वरुण शक्ति, ये तीनों के तीनों होते हैं भारत और फ्रांस के बीच। ऑपरेशन खंजर किर्गिस्तान के साथ होता है। वज्र प्रहार तो यूएसए के बीच होता है। वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, ठीक है, ये दोनों यूएसए के साथ होते हैं। डस्टलिक उज्बेकिस्तान के साथ। ऑपरेशन संकल्प भारत और बहरीन के साथ, ये भी एक नया सुना है ऑपरेशन संकल्प, तो भारत और बहरीन के साथ। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। ऑपरेशन पेंजिया जो था वो भी भारत इंटरपोल और 92 कंट्रीज में हुआ था, भारत भी उसमें शामिल था। ऑपरेशन संकल्प भारत और बहरीन के बीच हुआ है। डेजर्ट नाइट भारत और फ्रांस के बीच होता है। ऑपरेशन सर्द हवा ये तो बीएसएफ ने चलाया था, ठीक है। और सिलीनेक्स भारत और श्रीलंका। 21 कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे आ जाते हैं आईसीजीएस कनकलता बरुआ, ये एक इम्पोर्टेंट सा क्वेश्चन है गाइज। आईसीजीएस कनकलता बरुआ तटरक्षक बल में शामिल, तो फास्ट पेट्रोल वेसल है ये आईसीजीएस कनकलता बरुआ, और को, कोलकाता में औपचारिक तौर पर भारतीय तटरक्षक बल में इसको शामिल किया गया है, राइट। आपको इतना याद रखना है कि कनकलता बरुआ है क्या, तो एक फास्ट पेट्रोल वेसल है, त्वरित गश्ती पोत, राइट। ओके, सो यहाँ पे ये रक्षा न्यूज़ भी कंप्लीट होती है हमारी, ठीक है। रक्षा न्यूज़ में से जो कम इम्पोर्टेंट थिंग्स हमारे निकल सकती हैं हमारे एग्जाम के लिए, तो बस ये युद्ध अभ्यास में से ही, ठीक है। इनको आपको एक बार और पढ़ लेना है।
तो यूपी जी के तो हम कंप्लीट कर चुके हैं ऑलरेडी, उस पर मैंने थंबनेल जो लगाई है उस पर भी लिख दिया है ऊपर ही कि यूपी स्पेशल, राइट। तो आप तो देख लीजिएगा, और ये इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा है हमारे लिए, तो इसको देखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इतना है यूपी जीके का। ये सूक्ष्म दृष्टि भी यूपी जीके की ही है और इसमें इसको भी मैंने उसी वीडियो में कवर करा दिया है। अब ये यहाँ से आएँगे चर्चित व्यक्ति, तो मैं देख लेती हूँ एक बार कि टाइम कितना हो गया, अभी पच्चीस मिनट हुआ है, ठीक है। इस बार हम ना चर्चित व्यक्ति को भी इसी वीडियो में फिनिश कर लेते हैं, राइट। तो सबसे पहला जो नाम आया है air marshal V R Chaudhari, देश के नए वायुसेना प्रमुख हैं ये गाइज, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, देश के नए वायुसेना प्रमुख कौन नियुक्त हुए हैं तीस सितंबर 2021 को, तो वी आर चौधरी, ठीक है, वी आर चौधरी. अच्छा, जो नौसेना में सबसे ऊँची पोस्ट होती है उसको क्या बोलते हैं, एडमिरल बोलते हैं। जो थल सेना में होती है उसको जनरल बोलते हैं, और जो वायुसेना में होती है उसको एयर मार्शल बोलते हैं, ठीक है। तो एयर मार्शल कौन है, वी आर चौधरी. और दोनों ए और एडमिरल का नाम आपको बताना है मेरे को कमेंट सेक्शन में, और साथ ही जनरल का भी बताना है, राइट। तो आर के एस भदौरिया का स्थान किसने लिया है, वी आर चौधरी ने लिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में। चरणजीत सिंह चन्नी के बारे में तो आपने बहुत सुन लिया होगा, सुन लिया होगा ना, पहले दलित मुख्यमंत्री बने हैं पंजाब के अमरिंदर सिंह के इस्तीफा देने के बाद, राइट। आगे बढ़ते हैं तो भूपेंद्र पटेल, इनके बारे में भी सुन लिया होगा आपने, सत्रहवें मुख्यमंत्री बने हैं गुजरात के, विजय रूपाणी के इस्तीफा देने के बाद। तमिलनाडु, पंजाब एवं उत्तराखंड में नए राज्यपाल बने हैं। तो राज्यपाल आपने देखा होगा कि एक भी बार पूछा नहीं गया यूपीपीसीएस के एग्जाम्स के, आप अगर उठा के देखो प्रीवियस पेपर्स, तो राज्यपाल वगैरह नहीं पूछता है, लेकिन फिर भी आप एक नज़र ज़रूर मार लीजिएगा, ठीक है। तो तमिलनाडु के कौन बने हैं, बनवारी लाल। तमिलनाडु के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित पंजाब के नए राज्यपाल बन गए हैं, ठीक है। तो तमिलनाडु लिखना जरूरी था क्या कंफ्यूज करने के लिए। पंजाब के, सॉरी, पंजाब के नए राज्यपाल कौन बने हैं, बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु के कौन बने हैं, तो आर एन रवि, और उत्तराखंड के कौन बने हैं, गुरमीत सिंह, ठीक है। इतना याद रखिए, पंजाब के बनवारी लाल, तमिलनाडु के आर एन रवि एंड उत्तराखंड के गुरमीत सिंह, ओके। और नागालैंड के कौन बन गए हैं, तो जगदीश मुखी बन गए हैं, अतिरिक्त कार्यभार मिला है उनको, ठीक है, यस। राज्यपालों की अन्य नवीन नियुक्तियां भी हुई हैं, कौन कौन, गोवा में बन गए हैं पी आर श्रीधरन पिल्लई, त्रिपुरा में सत्यदेव नारायण आर्य। एक्चुअली ये ना रोजाना चेंज होते रहते हैं, इनको मैं पढ़ती नहीं कभी। झारखंड के रमेश बैस, कर्नाटक के थावरचंद गहलोत, पता नहीं कब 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 चेंज हो जाए इनका पता नहीं चलता कुछ भी।
हरियाणा के बंडारू दत्तात्रेय, एक बार पूरी की पूरी लिस्ट देख लेंगे हम, ठीक है। सो अभी फ़िलहाल हाँ जितने गिवन है उनको देख लेते हैं। मिजोरम के हरिबाबू कम्भमपति, मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश के मंगू भाई, <laughs> ये तो याद रहेगा, मध्य प्रदेश के मंगू भाई। हिमाचल के राजेंद्र विश्वनाथ अरोलेकर, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। उच्चतम न्यायालय के नए न्यायाधीश, उच्चतम के पूछता है क्या? उच्चतम के तो नहीं पूछेगा, लेकिन इस बार बहुत चर्चा में रहा, रहा है ये सब, तो पढ़ लेते हैं एक बार कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उच्चतम न्यायालय में तीन महिलाओं समेत नौ नए न्यायाधीश नियुक्त किए हैं, ठीक है। और नवनियुक्त तीन महिलाओं के नाम आपसे पूछे जा सकते हैं, राइट, ओके। महिलाओं के नाम तो पूछे ही जा सकते हैं कि हिमा कोहली, ये गुजरात से आई हैं, गुजरात हाई कोर्ट से, और बीबी नागर नागरत्ना, ये कहाँ से आई हैं इनका मेरे को नहीं पता, लेकिन इन महिलाओं के नाम आपको याद रखने हैं, तीनों महिला जजों के, हिमा कोहली, बीवी नागरत्ना और वेला माधुर्या त्रिवेदी, ठीक है। और इनमें से भी एक नाम इम्पोर्टेंट आपको याद ही रखना है, बीवी नागरत्ना का। क्यों? क्योंकि ये हमारी पहली सीजीआई बनने जा रही हैं। कब बनेंगी? बनेंगी तो थोड़ा लेट, दो हज़ार सत इक्कीस तो अब चल ही रही है, अभी कब बनेंगी ये नहीं पता, लेकिन हाँ ये हमारे इंडिया को पहली सीजीआई मिलने वाली है। कौन? बीबी नागरत्ना, राइट। आगे बढ़ते हैं। कब बनेंगे ऐसा कुछ गिवन नहीं है यहाँ पे, लेकिन ये बनेंगी ज़रूर। कल्याण सिंह के बारे में तो आपको सबको पता होगा, वरिष्ठ भाजपा नेता एवं उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री का निधन हो चुका है। कल्याण सिंह कब से कब तक रहे थे? 2014 से 19 तक राजस्थान के राज्यपाल रहे हैं ये। और ओके, इससे ज़्यादा कुछ याद मत रखिएगा, कल्याण सिंह का भी डेथ हो गई, बस ये याद रखिए कौन थे, तो यूपी के फॉर्मर सीएम। पद्मा सचदेव डोगरी भाषा की आधुनिक कवयित्री थी ये, इनका निधन हो गया है, ठीक है, पद्मा सचदेव। बसवराज बोम्मई ये बने हैं कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा के स्थान पे। सुरेखा सीकरी, थोड़ा जल्दी जल्दी चलते हैं गाइस क्योंकि इतना इम्पोर्टेंट लग नहीं रहा मेरे को। सुरेखा सीकरी तो ये बॉलीवुड अभिनेत्री थी प्रसिद्ध, हमने तो देखा नहीं इनको। सुरेखा सीकरी प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेत्री, इनकी डेथ हो गई। दिलीप कुमार, तो दिलीप कुमार का भी निधन हो गया, प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता थे, असली नाम मोहम्मद यूसुफ था। और ज्वार भाटा इनकी पहली फिल्म थी, ठीक है। आखिरी फिल्म कौन सी थी? किला, राइट। दादा साहब फाल्के इनको कब मिला ये पूछा जा सकता है कि 1994 में इनको दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और अच्छा, अब 2020 का जो दादा साहब फाल्के वो किसको मिला है? रजनीकांत साहब को मिला है। पुष्कर सिंह धामी के बारे में बात कर लेते हैं तो उत्तराखंड के दसवें मुख्यमंत्री, दसवें हैं या कौन से हैं इतना कुछ नहीं आने वाला, बस इतना पूछा जाएगा। अगर दसवां ऐसे नंबर पूछा जाता तो वो यूपी का पूछा जाता, अगर ये अदर स्टेट्स के पूछ रहे हैं तो आपसे बस यही पूछेंगे कि कौन बने हैं, तो उत्तराखंड के बने हैं पुष्कर सिंह धामी, राइट।
आशीष चांदोरकर बंगलुरु स्थित IISMAVI foundation of policy and research के निदेशक हैं ये। I don't think it is important. Professor S M Narasimhan तो ये प्रसिद्ध गणितज्ञ रहे हैं, ओके, याद रखना है। सो शेषाद्री प्रमेय के लिए जाने जाते थे। शेषाद्री प्रमेय कौन सी होती है हमको तो ये भी नहीं पता। वह विज्ञान के क्षेत्र में किंग फैसल अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाले एकमात्र भारतीय थे। तो ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है गाइज कि ये जो गणितज्ञ थे प्रोफेसर एम एस नरसिम्हन, ये थे गणितज्ञ, अवार्ड मिला था विज्ञान के क्षेत्र का। वाओ। सो विज्ञान के क्षेत्र में जो एक अवार्ड होता है इंटरनेशनल किंग फैसल अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाले एकमात्र भारतीय थे, तो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है एम एस नरसिम्हन, राइट, याद रखना है। Rekha M Menon ex Accenture India की अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक। इतना लग नहीं रहा ये, यस ये तो इंपॉर्टेंट है, ये तो सबको पता ही होगा, बहुत ईजी सी न्यूज है। न्यायमूर्ति एन वी रमन्ना अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं हमारे यहाँ के, ठीक है। किसके स्थान लिया है तो सर अरविंद बोबड़े का स्थान लिया है। सुशील चंद्रा सी ई सी बनी है, चीफ इलेक्शन कमीशन बने हैं, कमिश्नर, कमीशन नहीं कमिश्नर बने हैं। सुनील अरोड़ा का इन्होंने स्थान लिया है, चौबीसवें नंबर के बने हैं। थोड़ा जल्दी जल्दी कर लेते हैं। मल्लिका श्रीनिवासन को छोड़ दीजिए। रवि कपूर को याद रखिए, संसद टीवी जो लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय करके संसद टीवी बना दिया गया है, उसके ये सीईओ बने हैं। पहले कार्यकाल है होगा एक वर्ष का, राइट। आगे बढ़ते हैं। सोमा मंडल को भी याद रखना है क्योंकि सेल के अध्यक्ष के रूप में, सॉरी सेल के अध्यक्ष के पद पर पहुँचने वाली पहली महिला है ये सोमा मंडल, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसको छोड़ दीजिए मंगलेश डबराल को। मृदुला सिन्हा ये गवर्नर थी, राज्यपाल थी, आई I mean mean, कहाँ की, गोवा की, तो इनकी डेथ हुई है, इनको भी याद रखना है। सो सेनापति कृष्ण गोपालन इन्फोसिस के सह संस्थापक और पूर्व सह अध्यक्ष रहे हैं ये कृष्ण गोपालन, और इनकी भी डेथ हुई है क्या, किस लिए, किस लिए न्यूज़ में है ये, ऐसा तो कुछ गिवन नहीं है यहाँ पे। अरे यस, आरबीआई आज के अध्यक्ष बनाए गए हैं ये, इसलिए यहाँ पे के, गोपाल कृष्ण गोपालन, सॉरी कृष्ण गोपाल कृष्णन ये न्यूज़ में है, ठीक है। अभिलाष, तो ये अभिलाष कौन है? अच्छा, ये जो प्रेयर है इतनी शक्ति हमें देना दाता, तो इसके गीतकार हैं ये अभिलाष, ओके, याद रखना है, बहुत फेमस है ये वाले प्रेयर, तो इतनी शक्ति हमें देना दाता, तो इसके जो गीतकार हैं कौन है, अभिलाष हैं, और इनका भी रिसेंटली डेथ हो गई है इनकी। प्रणब मुखर्जी भी इकतीस अगस्त 2020, ये तो अगस्त का डेटा आ गया, प्रणब मुखर्जी अगस्त की भी न्यूज यहाँ पे दे रखी है, इतनी पुरानी कौन पढ़ेगा। आगे बढ़ते हैं तो आगे कुछ भी नहीं है इसमें, अन्य अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति हैं यार गाइस यहाँ पे, तो अंतर्राष्ट्रीय को भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है। टाइम कितना होगा, चौंतीस मिनट हो चुके हैं, थोड़ी सी देर और लगेगी, बस देख लेते हैं इसको भी।
सरदार इकबाल सिंह लालपुरा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष बने हैं ये। तो नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ के अध्यक्ष बने हैं, याद रखिएगा, दस दिसंबर दस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को बने तो याद तो रखना ही है। अतुल भट्ट, अतुल भट्ट को छोड़िए, हर्षा बंगारी को भी छोड़िए। नहीं, हर्षा बंगारी को नहीं छोड़ सकते आप, क्योंकि ये एग्जिम बैंक की एमडी बनी है, ठीक है, तो इसको नहीं छोड़ सकते आप हर्षा बंगारी को। जीवी महा जेवी महापात्रा को भी नहीं छोड़ सकते, सीबीडीटी के नए चेयरमैन बने हैं ये, ठीक है, तो इनको याद रखना है आपको। हर्षा बंगारी एग्जिम बैंक की एमडी एंड जेवी महापात्रा सीबीडीटी के नए अध्यक्ष। और अब वैसे तो सारे इंपॉर्टेंट होंगे गाइज, एंड क्लैट का भी होगा, और वर्तिका शुक्ला, यस वर्तिका शुक्ला को याद रखिए आप लोग। वर्तिका शुक्ला जो है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला से अध्यक्ष बनी है, तो पहली महिला है। वैसे छोड़ ही दीजिए आप, ये इतना तो अब इतनी सारी चीज़ें हम याद नहीं करेंगे। इंडियन बैंक का कौन बना है, या रेखा शर्मा को ध्यान रखिए कि इनका कार्यकाल जो दोबारा से बढ़ा दिया गया है तीन वर्ष के लिए, ठीक है। कौन है ये रेखा शर्मा, पता ही ना आपको, राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हैं। अच्छा, जो हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी वाला एग्जाम हुआ था पीसीएस का, तो उसमें कुछ महिला मतलब महिला आयोग के अध्यक्षों का एक क्रम पूछ लिया गया था, चार नाम वहाँ पे दिए गए थे, तो उन चारों में फिर क्रम पूछा गया था कि कौन सी पहले बनी है, कौन सी उनके बाद बनी है। तो एक काम कीजिएगा कि आप जो एनएचआरसी के भी अध्यक्ष हैं उनको भी देख लीजिएगा, थोड़ा सा एक नज़र मार लीजिएगा ताकि आपको ध्यान रहे कि कौन पहले बनाए कौन बाद में बनाए, ठीक है। और उसी तरीके से आप ये दोबारा से इसको भी देख लीजिएगा, महिला आयोग के अध्यक्ष को भी, ठीक है। तो ओके, अब आगे बढ़ते हैं। दीपक दास कौन बने हैं, तो सीजीए बने हैं, इसको आपको याद रखना है रखना है। राकेश अस्थाना के बारे में तो आपको पता ही होगा, दिल्ली पुलिस के नए कमिश्नर बने हैं। नूपुर चंद्र चंद्र नहीं, नूपुर चतुर्वेदी वीवीपीएस यानी कि भारत बिल पेमेंट सिस्टम के कार्यकारी अधिकारी नियुक्त हैं, नहीं इसको छोड़ ही दीजिए। और इतने सारे नाम है उतने सबको थोड़ा ना याद रखेंगे। उत्तर प्रदेश पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष बने हैं ये जसवंत सैनी, तो इसको याद रखिए क्योंकि यूपीपीसीएस का एग्जाम है। जसवंत सैनी कौन बने हैं, उत्तर प्रदेश पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष बने हैं। उत्तर प्रदेश के पुलिस महानिदेशक कौन बने हैं, ये भी याद रखिए। उत्तर प्रदेश के पुलिस महानिदेशक, अरे क्या हो गया, मुकुल गोयल, मुकुल गोयल को भी याद रखिएगा, ठीक है। देश के चुनाव आयुक्त ये बने हैं चुनाव आयुक्त। आपको पता ही है कि जो हमारे यहाँ का इलेक्शन कमीशन है वो उसमें एक चीफ इलेक्शन कमीशन हो, होता है, कमीशन नहीं कमिश्नर, राइट। एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और दो उसको असिस्ट करने के लिए इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, ठीक है, यानी कि चुनाव आयुक्त होते हैं। जबकि इन तीनों को ना, इन तीनों में वैसे कोई डिफरेंस नहीं है, बस उसके नाम में ही चीफ लगा हुआ है। इनको सैलरी भी सेम मिलती है और इनको जो भी सुविधाएं मिलती हैं वो भी सेम ही होती हैं, ठीक है।
बाकी कोई अंतर नहीं होता इनमें, इनका कार्यकाल भी सेम होता है, ठीक है। सो वैसे कोई डिफरेंस नहीं होता, बस उनके नाम के आगे चीफ लगा हुआ है। न्यायमूर्ति वी के नारायण जो है उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष बने हैं, तो ये भी याद रखना है। कौन बना है उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष? वी के नारायण। ये अब तक की जितनी भी हमने पढ़ी है ना सारी नियुक्तियाँ, अब इनमें से एक दो यहाँ पे इंपॉर्टेंट आती है कि अरुण कुमार मिश्रा जो हैं एनएचआरसी के आठवें अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं, ठीक है। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अध्यक्ष जो बने हैं अरुण कुमार मिश्रा, और टीवी नरेंद्रन भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। सीआईआई यानी कि भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष बने हैं, ये भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। बाकी सुबोध कुमार जायसवाल सीबीआई के निदेशक बने हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और रिजर्व बैंक के चारों के चारों डिप्टी गवर्नर भी आपको पता होना चाहिए। टी रविशंकर अभी नए बने हैं। अधीर रंजन चौधरी कांग्रेस सांसद वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए लोक लेखा समिति का अध्यक्ष। आपको पता होगा ना कि लोक लेखा समिति जो होती है उसमें जो अध्यक्ष बनता है वो विपक्ष का बनता है, ठीक है। और विपक्ष में इस टाइम कौन बैठा है? वैसे तो विपक्ष में कोई नहीं है, क्योंकि विपक्ष में पहुँचने के लिए भी कुछ सीट चाहिए होती हैं और वो सीट्स कोई भी कम पार्टी नहीं ला पाई थी, लेकिन फिर भी कांग्रेस को विपक्ष ही माना जाता है, तो विपक्ष तो सबको ही माना जाता है जब सत्ता वाली पार्टी को छोड़ के। तो यहाँ पे कौन है? कांग्रेस के जो सांसद हैं अधीर रंजन चौधरी, ये लोक लेखा समिति के अध्यक्ष पुनर्नियुक्त हुए हैं, पहले भी यही थे और अब भी यही बन गए हैं अधीर रंजन चौधरी। अच्छा, लोक लेखा समिति में अध्यक्ष सॉरी मेंबर कितने होते हैं? बाईस मेंबर होते हैं, पंद्रह लोकसभा से होते हैं और सात राज्यसभा तो राज्यसभा से होते हैं। सबसे बड़ी समिति कौन सी होती है? एक्चुअली समिति पे क्वेश्चन आते हैं तो इसलिए मैं बता रही हूँ। सबसे बड़ी समिति कौन सी होती है? तो प्राक्कलन समिति होती है, उसमें कितने मेंबर होते हैं? तीस मेंबर होते हैं। कहाँ से होते हैं? सारे के सारे लोकसभा से होते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं। उज्ज्वला सिंघानिया, फिक्की लेडीज छोड़ दीजिए। सिद्धार्थ सिंह लॉन्गजाम को याद रखिए, नाडा के अध्यक्ष बने हैं। नाडा क्या है? National anti doping agency, right. National anti doping agency के बने हैं सिद्धार्थ सिंह लॉन्गजाम। और उसके बाद मैं ना उन चीज़ों को ही पढ़ूँगी जो इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। सिडबी के याद रख लीजिए, एस रमन बने हैं सिडबी के। SIDBI means small industrial development bank of India, right. S Raman बने हैं इसके। यूडीआई को भी याद रखना है आपको, सौरभ गर्ग बने हैं, सौरभ गर्ग। एफसीआई, अब इतना कहाँ से याद रखेंगे? एफसीआई के आतिश चंद्रा, एक बार और देख लीजिएगा गाइस इस वीडियो को ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से, फुल्ली फोकस्ड आपका वीडियो पे होना चाहिए, ठीक है। एम ए गणपति बने हैं एनएसजी के, नेशनल सुरक्षा गार्ड के बने हैं गणपति, गार्ड के बने हैं गणपति, ऐसे करके याद रखेंगे तो याद रहेगा। कुलदीप सिंह सीआरपीएफ के, अरे छोड़िए यार इनको, आप इतने ज़्यादा हैं ऐसे तो हमको याद भी नहीं रहेगा। अनुसूचित जान, अनुसूचित जाति के लिए राष्ट्रीय आयोग जो है एनसीएससी, इसको आप याद रखिए। विजय सांपला, तो ये तो पहले भी आ चुके थे न्यूज़ में, आपको पता ही होगा ये तो।
यस, ये है ना हिमा कोहली, जो अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट में अभी बनी है जज। तो ये अच्छा तेलंगाना गई थी, मैंने कहा कि मैंने क्या बोला था, मैंने गुजरात बोल दिया था आई थिंक, सॉरी। तो न्यायमूर्ति हिमा कोहली जो हैं ये तेलंगाना उच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश हैं, लेकिन अब ये कहाँ पर पहुँच चुकी हैं? तो सुप्रीम कोर्ट में पहुँच चुकी हैं। इस पेज पे क्या इंपॉर्टेंट है हमारे लिए? सी आई सी आपको याद रखने हैं। सी आई सी कौन बने हैं? यशवर्धन कुमार सिन्हा, वाई के सिन्हा, इनको इन शॉर्ट बोलते हैं, वाई के सिन्हा बने हैं सी आई सी। पुरानी न्यूज है, सात नवंबर दो हज़ार बीस की है। दिनेश कुमार खारा एस बी आई के अध्यक्ष बने हैं। एम राजेश्वर राव आरबीआई के deputy governor, J Venkat Ramu I P P V यानी कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के सीईओ बने हैं। और परेश रावल, परेश रावल ये तो वो हैं ना आई थिंक बॉलीवुड वाले, तो NSD national school of drama, राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय है, तो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ही हो गया ना इसका इंग्लिश, यस। तो ये नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के अध्यक्ष बने हैं परेश रावल। शेखर कपूर बने हैं किसके, सो छोड़ दीजिए शेखर कपूर को। अनिल धस्माना याद रखिए रॉ के चीफ बने हैं, ठीक है, अनिल धस्माना। अन्य चर्चित व्यक्ति, यार कितने व्यक्ति चर्चित हैं, देख लेते हैं एक बार कितने चर्चित व्यक्ति हैं। फिर निधन भी याद करने हैं भगवान, फिर अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति भी हैं, राम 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 राम, आज तो मर ही जाएँगे हम लोग। अन्य अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति भी हैं, हे भगवान। तो आप ना, हम ना बहुत गलत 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 चीज़ों को पढ़ रहे हैं, इनमें से कुछ कुछ ही हम लोग निकालेंगे, इतना तो हमारा दिमाग चल जाएगा अदरवाइज, ठीक है। अब देखते हैं, इतने सारे हैं, पचास पचास कह रही हूँ मैं, कितना कम बोल रही हूँ, सौ दो सौ नाम तो कम से कम पढ़ लिए हमने। तो अब हम बस उन्हीं को पढ़ेंगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अनिल धस्माना रॉके थे, ये माव्या सूदन, यस, इनको तो आप याद रखिएगा गाइस, भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट के तौर पर ज्वाइन करने वाले जम्मू कश्मीर की पहली महिला है। के के वेणुगोपाल जो हमारे अटॉर्नी जनरल थे, इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, राइट। संजय दत्त को गोल्डन वीजा प्राप्त हुआ है। अब एक तो चक्कर तो ये भी है ना कि समझ में भी तो नहीं आता ना कि छोड़ क्या दें इसमें से। तो आर्या राजेंद्रन को भी याद रखना है, केरल की 21 वर्षीय छात्रा हैं, देश की सबसे युवा मेयर बन गई हैं। नेहा सिंह, ओमपुरी, ओमपुरी मर चुके हैं क्या? अरे ओमपुरी मर गए, हमको तो पता ही नहीं चला कब मर गए। <laughs> ओके, दिवंगत बॉलीवुड अभिनेता, ठीक है, ऑस्कर फर्नांडिस, नीलकंठ भानु, रतन टाटा के बारे में क्या न्यूज है यहाँ पे? अच्छा, रतन टाटा को ये कोई अवार्ड मिला है, प्रसिद्ध उद्योगपति एवं business icon Indo American chambers of commerce द्वारा I I A C C life time achievement and global excellence award से सम्मानित किया गया रतन टाटा जी को। ओके, एक सेकेंड गाइज, मैं इसको ना ऐसे करते जा रहा हूँ, आप लोग बताइएगा कि इसमें से कौन सा आपको लग रहा है कि कोई इम्पोर्टेंट है। ये वीरभद्र सिंह हो सकते हैं इम्पोर्टेंट, वरिष्ठ कांग्रेसी नेता हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री थे ये, ठीक है। सुंदरलाल बहुगुणा, यस गाइज, यहाँ से हम निकाल सकते हैं क्या है इम्पोर्टेंट। सुंदरलाल बहुगुणा इम्पोर्टेंट है, प्रसिद्ध पर्यावरणविद एवं गांधीवादी तथा चिपको आंदोलन के प्रमुख सदस्य, राइट। तो ये आपको याद रखना है। बाकी इसमें से छोड़ दीजिए सबको, जो नाम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हम उसी को पढ़ेंगे अब। शंखा घोष को भी याद रख लीजिए, शंखा घोष, ठीक है, क्योंकि ये प्रसिद्ध कवि हैं और ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित थे, इसलिए इनको भी आपको याद रखना है। ये अभी रिसेंटली डेथ हुई है इनकी, तो इनको याद रखना है शंखा घोष को। और कुंवर कुंवर बेचैनी, इनके बारे में तो आपने भी सुना होगा, हिंदी के प्रसिद्ध कवि थे, गीतकार थे, इनका निधन हो गया है। इनकी कविताएं तो कविताएं तो आप भी सुनते होंगे। शशिकला, प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेत्री शशिकला, शशिकला हमने तो पढ़ा नहीं शशिकला के बारे में कुछ भी, हम नहीं जानते इनको। ओके, अब कौन सा नाम यहाँ पे इम्पोर्टेंट है ज़्यादा, एक बार ना गाइज आप अपने हिसाब से भी ना पढ़ लीजिए, ये मेरे हिसाब से मत पढ़िएगा आप, ठीक है, अपने हिसाब से भी पढ़ लीजिएगा एक बार, इनको सब पे नज़र मार लीजिएगा कि इनमें से कौन सा आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। यस, यहाँ पे ये इम्पोर्टेंट हो सकता है तरुण गोगोई। तरुण गोगोई को ना वो भी मिला है, क्या बोलते हैं, कौन से अवार्ड मिलते हैं, पद्म विभूषण शायद। सात लोगों को मिला है ना इस बार पद्म विभूषण, तो उनमें से यस इन, इनका भी नाम है तरुण गोगोई जी का, और ये इनको मरणोपरांत मिला है। कौन थे? तो असम के पूर्व मुख्यमंत्री थे अक्किथम अच्युतम नंबूदरी का भी नाम आपको याद रखना है। पचपन में ज्ञानपीठ के अवार्डी थे ये, इनका भी निधन हो चुका है, ये भी आपको याद रखना है। केशुभाई पटेल गुजरात, पटेल तो गुजरात से ही आते हैं मोस्टली, तो ये भी याद रखिए, गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री थे। भानु अथैया, यस गाइज, भानु अथैया का भी नाम आपको याद रखना है, भारत की पहली ऑस्कर विजेता एवं प्रसिद्ध कॉस्ट्यूम डिजाइनर। अच्छा, इनको मिला तो था ऑस्कर, लेकिन किसके लिए मिला था ये पता है ना आपको? कॉस्ट्यूम डिजाइनर, कॉस्ट्यूम डिजाइन करने के लिए मिला था गाइज, ऐसा नहीं कि ये कोई हीरोइन थी, नहीं, इनको ऑस्कर मिला था कॉस्ट्यूम डिजाइन करने के लिए, right. S P Bala Subrahmanyam, actually guys इनको भी पद्म विभूषण मिला है, तो इनको भी आप याद रखिएगा, प्रसिद्ध संगीतकार थे और इनका भी निधन हो गया रिसेंटली। अब अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति के बारे में जान लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय तो शेर बहादुर देउवा को याद रखिए, नेपाल के प्रधानमंत्री पांचवी बार बन गए हैं ये, यहाँ पर लिखा हुआ तो है नहीं कितनी कौन सी बार बने हैं। श्रीषा बांडला को तो बहुत ये इंपॉर्टेंट है गाइस, श्रीषा बांडला भारतीय मूल के अमेरिकी और कल्पना चावला तथा सुनीता विलियम्स के बाद तीसरी भारतीय मूल की महिला हैं जो अंतरिक्ष में जाएँगी, ठीक है। कौन सी कंपनी है जो उनको अंतरिक्ष में भेज रही है? तो वर्जिन गैलेक्टिक यूनिटी 2022 मिशन है इनका, ठीक है। आ, आगे बढ़ते हैं, पूनम गुप्ता को छोड़िए, किरण आहूजा को भी छोड़िए, नेफ्टाली बेनेट को भी आपको याद रखना है कि ये वहाँ के प्रधानमंत्री बन गए हैं, कहाँ के? इजराइल के, राइट। नेफ्टानी, नेफ्टाली बेनेट, जीसी मुर्मू तो आपको पता ही होगा हमारे यहाँ के क्या बने हैं ये। और ये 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 देखिए अब जो नाम आ रहे हैं ना, पहले जो पढ़े थे वो उनको तो छोड़ दीजिए आप, एक काम कीजिए उनको ना अपने दिमाग से इधर से सुना आपने और उधर उधर से निकाल दीजिए। अब जो नाम आ रहे हैं इनको आप ध्यान से पढ़िए। नागोजी ओकोंजो एवियला, ये नाइजीरिया की हैं और पहली महिला बनी है डब्ल्यू टी ओ की अध्यक्ष बनने वाली, ठीक है, महानिदेशक बनने वाली, राइट। पहली अफ्रीकी हैं और अफ्रीका में ही तो है नाइजीरिया। अफ्रीका में कितने देश हैं टोटल? पचपन देश हैं, ठीक है, और जिसमें से चौवालीस तो लैंड मतलब मेन लैंड पे हैं और ग्यारह जो हैं वो पानी से घिरे हुए हैं। जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी, बहुत सारे हैं, जैसे मेडागास्कर है, नहीं मेडागास्कर नहीं है, मेडागास्कर तो वहीं पे है, नहीं हाँ मेडागास मोजाम्बिक है वो, वहाँ मेन लैंड पे मोजाम्बिक है, मेडागास्कर, कोमोरोस, सेशेल्स और ये सब कंट्री हो गए। तो नाइजीरिया तो मेन लैंड पे है। सो हम कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं बातें करते करते। सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग ये है कि नोगो नगोजी अकोंजो एविएला पहली महिला बनी है, वो भी अफ्रीका की हैं, डब्ल्यू टी ओ की महानिदेशक बनने वाली। आगे बढ़ते हैं, इससे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं। मारियो द्राघी के नाम याद रखिए, इटली के नए प्रधानमंत्री बने हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन का नाम किस याद रखा जाए? अच्छा, Gavi, global alliance for vaccine and immunisation जो होता है उसके उसके सदस्य बन गए हैं उसके बोर्ड में, ठीक है, डॉक्टर हर्षवर्धन। योशिहिदे सुगा ये जापान के नए प्रधानमंत्री बने। इनके बाद भी कोई बन गया है मुझे लग रहा है, ये तो सोलह सितंबर को बने हैं वैसे, तो सितंबर अक्टूबर अब चल रहा है, लेकिन मेरे को पता नहीं मैंने कहाँ पढ़ लिया कि कोई और बन गया है जापान का प्रधानमंत्री। अब मेरे को याद भी नहीं आ रहा कि मैंने कहाँ पढ़ा है, ठीक है। फिलहाल के लिए हम इसी को याद रखते हैं, योशिहिदे सुगा जो है जापान के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। अन्य अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति और नियुक्ति हैं अब ये। इब्राहिम रईसी को याद रखिए, ईरान के राष्ट्रपति बने हैं। सत्य नाडेला के बारे में तो आप लोग ऑलरेडी जानते हो। रणजीत सिंह रिसाले जो हैं ये भारतीय शिक्षक हैं और विश्व बैंक समूह में बतौर शिक्षा सलाहकार नियुक्त हुए हैं, ठीक है।
अब्दुल्ला शाहिद को भी आपको याद रखना है, मालदीव के विदेश मंत्री हैं ये और संयुक्त राष्ट्र महासभा के क्षेत्र में अधिवेशन का की अध्यक्षता ये लोग ये करेंगे, ठीक है। पचहत्तरवें की किसने की थी? पचहत्तरवें की किसने की थी मेरे को याद नहीं आ रहा और ना ही अब आएगा मेरे को याद। अब आपको याद रखना ये है, एक मैं सेकंड याद करती हूँ, नहीं आ रहा गाइस, याद नहीं आ रहा सच्ची में। तो अब्दुल्ला शाहिद नाम आपको याद रखना है कि यूएन जनरल असेंबली के छिहत्तरवें अधिवेशन के अध्यक्ष बने हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी जो इम्पोर्टेंट नहीं है मैं उसको छोड़ ही रही हूँ, चाहे कहीं का राष्ट्रपति बना हो चाहे प्रधानमंत्री बना हो, हमको किसी से कोई मतलब नहीं है। हमको जो याद रखना है वो वनिता गुप्ता को याद रख लीजिए, भारतीय मूल की अमेरिकी वकील हैं, अमेरिका की सहायक अटॉर्नी जनरल नियुक्त हुई हैं। अजय माथुर तो अभी हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था, आईएसए के महानिदेशक बने हैं, ठीक है। भव्या लाल को भी आपको याद रखना है, भारतीय मूल की अमेरिकी महिला हैं और अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा की कार्यकारी प्रमुख नियुक्त हुई हैं ये भव्या लाल, नासा की कार्यकारी प्रमुख। अन्य अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति अभी कितने बच्चे हैं देखते हैं। ममनून हुसैन पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति का निधन। अनिरुद्ध जगन्नाथ मॉरिशस के पूर्व राष्ट्रपति का निधन। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों थे क्या ये? दोनों लिखे हुए हैं यहाँ पे। एंटोनियो गुटेरस आपको याद रखना है, दूसरी बार संयुक्त राष्ट्र महासचिव नियुक्त हुए हैं, ठीक है। डोनाल्ड ट्रंप तो पता ही है आपको, दो बार महाभियोग का सामना करने वाले पहले अमेरिकी राष्ट्रपति बन गए हैं ये। गीतांजलि राव का नाम भी आपको याद रखना है, भारतीय मूल की जो अमेरिकी छात्रा हैं ये और प्रतिष्ठित अमेरिकी टाइम मैगजीन। अच्छा, टाइम मैगजीन पे जो आए हैं इस बार जो बाइडेन और साथ में कौन है वो उपराष्ट्रपति जो बनी है, क्या नाम है उनका, अरे क्या नाम है उनका, मैं तो नाम भूल गई, कमला हैरिस, राइट। तो टाइम मैगजीन पे इन दोनों को स्थान मिला है, ठीक है। और जो टाइम मैगजीन की किड ऑफ द ईयर चुनी गई है वो है भारतीय मूल की गीतांजलि राव, राइट। आयुष्मान खुराना को क्या हो गया? प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता यूनिस अभिनेता आयुष्मान खुराना को यूनिसेफ द्वारा बच्चों के अधिकारों के लिए चलाए जा रहे अभियान हैशटैग फॉर एवरी चाइल्ड के लिए सेलिब्रिटी एडवोकेट नियुक्त किया गया है, ठीक है। हैशटैग फॉर एवरी चाइल्ड कौन चला रहा है? तो आयुष्मान खुराना चला रहे हैं और इसके लिए यूनिसेफ ने इनको सेलिब्रिटी एडवोकेट नियुक्त किया है अपना, राइट। चर्चित खेल व्यक्ति, यार बहुत हैं, इतने ज़्यादा व्यक्ति चर्चा में रहते हैं। अब हमको अपना ओलंपिक वालों को याद रखिए, लवलीना बोरगोहेन, नीरज चोपड़ा, इनको <laughs> ओलंपिक से तो आपको सबको, ओलंपिक एंड पैरालंपिक वालों को तो आपको पता ही रखना ही चाहिए, ठीक है। इन्हीं में से आ सकता है। इतने सारे नाम है यार, कहाँ से आएंगे। फिर राष्ट्रीय स्थल भी हैं।
वैसे हम 148 पेज पर पहुँच चुके हैं। अब गाइज़ अब इसको ना पचास तिरपन मिनट का हो चुका है तो इसको ना अब अगले सेशन में करेंगे हम। बस यहाँ से देख लेते हैं थोड़ा सा कि बच्चे कितना रहा है हमारा, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय स्थल और पुरस्कार सम्मान से भी एक क्वेश्चन आना ही आना है तो इसको हम करेंगे ज़रूर। वो उसमें कुछ ज़्यादा ही थिंग्स नहीं हो गई हैं क्या चर्चित व्यक्ति में? इतना कौन याद करेगा? इतना याद करेंगे इससे तो कुछ पुराना रिवाइज करेंगे। पुरस्कार भी बहुत सारे दे रखे हैं यार मतलब इनमें से ना सारे तो हमको करने हैं नहीं, इतना कौन रटेगा? इतना रट के अपना दिमाग चलाना है क्या मुझे? मैं तो नहीं करने वाली इसको। अंतर्राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, खेल पुरस्कार आपको पता है ना इस टाइम क्या चर्चा में रहा था, ओलंपिक एंड पैरालंपिक, इनके बारे में, और साथ में जो चारों ग्रैंड स्लैम होते हैं वो भी आपको याद रखने हैं किस किस ने जीता है, तो उसी में से आ जाएगा ज़्यादा कुछ याद करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और फिल्म पुरस्कार में आपको ऑस्कर के तो आपको पता ही होगा कौन किस किस को ऑस्कर अवार्ड मिला है। दादा साहब फाल्के आपको याद रखना है, रजनीकांत को मिला है। ये कांस वांस कहीं नहीं आते, ये कांस फिल्म आते हैं क्या कभी आपने देखा है कि कांस फिल्म महोत्सव बस हमको पढ़ने के लिए दिया जाता है, ये आता तो कभी है नहीं इसमें से। फिर ये योजना आ जाएंगी यहाँ पे, मैं आपको एक्चुअली दिखा रही हूँ कि कितने पेजेज अभी हमारे रह गए हैं करने के लिए, हम कर पाएंगे या नहीं। वैसे मैं पूरी कोशिश करूँगी इसको करने की, क्योंकि मुझे भी तो करनी है। एंड then मेरे को इसको रिवीजन भी करना है गाइज। नेवेली ये है क्या, क्या चल रहा है ये यहाँ पे? कुछ योजनाएं चल रही हैं। अच्छा, तो योजनाओं को भी गाइज बहुत ध्यान देना है। एक एक आध योजना आएगी और उसके लिए हमको पता नहीं क्या क्या पढ़ना पड़ता है। एक्चुअली जब हम देखते हैं ना बुक वगैरह तो लगता है ये भी इम्पोर्टेंट है, ये भी इम्पोर्टेंट है, बट सारा कुछ इम्पोर्टेंट लगता है हमको। आयोग और समिति भी हमको याद रखनी है। एक सौ सड़सठ सम्मेलन समारोह, सम्मेलन समारोह तो मैंने एक यूट्यूब चैनल है वहाँ करा रहे थे एक सर, इम्पोर्टेंट से कराए थे उन्होंने, मैंने वहीं से कर लिए, नोट कर लिए, उनको ही मैं एक बार रिवाइज करूँगी। यहाँ से करने से क्या फ़ायदा, इतने सारे दे रखे हैं, अब उतना दिमाग हमारे अंदर है नहीं कि हम उसको, मेरे अंदर तो नहीं है गाइस, सच्ची बता रही हूँ। अरे यार अभी तो बहुत ज़्यादा है बाकी। ये क्या संघ और संगठन, कितनी बड़ी मौत की सजा को माफ़ करने की राज्यपाल की शक्ति, ये कुछ एक लीगल न्यूज आई है ये। तो पहले मौत की सज़ा माफ़ करने की शक्ति सिर्फ और सिर्फ किसको थी, राष्ट्रपति को थी, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट द्वारा अभी निर्धारित किया गया कि राज्य के राज्यपाल मौत की सज़ा पाने वाले कैदियों को, कैदियों सहित कम से कम चौदह वर्ष की जेल की सज़ा काटने वाले कैदियों को माफ़ कर सकते हैं, ठीक है। अब आया ये ऐसा कुछ नोबन एक्ट।
तो ये कुछ डे आएँगे एंड उनके थीम्स भी आपको याद रखनी है एंड उसके बाद तो एंड हो जाएगा ना, उसके बाद तो एंड हो जाएगा ना रे। फिर पुस्तकें आएँगी, फिर विविध आएगा और विविध के बाद तो एंड हो जाता है है ना। यस, अरे यार प्रमुख खेल आयोजन आएँगे। गाइज ये तो आपको याद रखना है, ग्रैंड स्लैम, चारों के चारों ग्रैंड स्लैम याद रखने हैं, किसने जीता है, ठीक है, क्रम भी याद होना चाहिए। अभी हमारा बहुत कुछ, अरे यार ये बार बार आ जाता है ऊपर, टेंशन देने के काम करते हैं कुछ लोग, कुछ लोग नहीं, ये पेज। <laughs> टोक्यो ग्रीष्मकाल ओलंपिक के बारे में तो आपको गाइज यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं, ओलंपिक की फुल न्यूज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है, सारे के सारे याद कर लीजिएगा। ऐसा नहीं कि इस मैगजीन के भरोसे ही रहो आप ओलंपिक के लिए, क्योंकि ओलंपिक ऐसे आपने देखा होगा पहले कभी नहीं आता नहीं था यूपीएससी में खेल वगैरह से सवाल, और इस बार तो इस बार यूपीएससी ने सवाल ही कुछ ऐसे बनाए, अजीब अजीब से सवाल बनाए थे। मैराथन ये तो छोड़िए, मुख्य मैराथन, मैराथन कोई पूछता है क्या? कोई नहीं पूछता मैराथन। तो गाइज यहाँ पे अब जाके एंड होगा इसका। 190 पेजेस हैं, मैं तो एक सौ बानवे बोल रही थी, हाँ एक सौ बानवे ही है क्योंकि ये भी तो है टेनिस प्रतियोगिता। अरे अभी तो और भी हैं। अबे यार मेरे को लग रहा, लग रहा था वहाँ पे एंड हो गया, ये तो बहुत है। गाइज आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं इसको कर देती हूँ एंड, बेकार में तीन चार मिनट और ले लिए मैंने आपके, बहुत है बहुत है, इतनी ज़्यादा थिंग्स हैं कि हम याद नहीं कर सकते। Okay thank you so much and bye bye.